हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम लेके आए हैं मॉक टेस्ट नंबर सेवन, जिसमें हम जो है अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन पढ़ेंगे, General Awareness, Haryana Gk, Hindi, English और रीजनिंग। ठीक है, इसमें जो है हमने रीजनिंग भी थोड़ी बहुत ऐड की है। नेक्स्ट जो मॉक टेस्ट होगा उसमें हम कोशिश करेंगे कि पूरे 90 मार्क्स का मॉक टेस्ट रखें। ठीक है, फिर आप देखना कि आप 90 में से कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। तो कॉपी पेन लेके बैठिएगा नेक्स्ट मॉक टेस्ट में, क्योंकि मैथ और रीजनिंग दोनों ही ऐड करेंगे। ठीक है, ताकि थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाए और प्रीवियस पेपर जो हुए क्लर्क के वो भी जो है मॉक टेस्ट में ही कर लेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नगर को भारत का स्कॉटलैंड कहा जाता है? शिमला को, कोडगू को, ऊटी को या दार्जिलिंग को? भारत का स्कॉटलैंड बताना है कि किस नगर को कहते हैं। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा सभी अपने फ्रेंड्स के साथ और लाइक भी जरूर किया करें वीडियो को। देखिए भारत का स्कॉटलैंड कहा जाता है कुर्ग को। ठीक है, कर्नाटक में है ये जगह कुर्ग, तो कर्नाटक के कुर्ग को जो है भारत का स्कॉटलैंड कहा जाता है। तो बी ऑप्शन जो है इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अक्टूबर 1905 में लाला लाजपत राय द्वारा एक राज्य स्तरीय सम्मेलन आयोजित किया गया था, जिसे क्या कहा गया? भारत छोड़ो आंदोलन, आजाद हिंद, स्वदेशी आंदोलन या सत्याग्रह? क्या नाम दिया गया था इसे? भारत छोड़ो तो होगा नहीं, क्या हो जाएगा यहाँ पे सही आंसर? राइट आंसर हो जाएगा स्वदेशी आंदोलन कहा गया। ठीक है, सी ऑप्शन जो है सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, होम रूल लीग आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया? Vivekananda, sister Nivedita, M K Gandhi, Annie Besant. Home rule league आंदोलन, होम रूल लीग आंदोलन जो था ये दो जगह था, 1915 और 16 के बीच में जो है दो जगह पे हुआ। एक हुआ था पुणे में और एक हुआ था मद्रास में। ठीक है, पुणे होम रूल लीग और मद्रास होम रूल लीग अलग अलग हैं दोनों के, वो मतलब अलग अलग इंसान ने जो है दोनों को शुरू किया था। तो यहाँ पे जो पूछा गया है वो पूछा गया है मद्रास होम रूल लीग का, मतलब जो आंसर आएगा वो मद्रास होम रूल लीग वाला आएगा इसमें। तो देखिए मद्रास होम रूल लीग आंदोलन जो था ये शुरू किया था एनी बेसेंट ने। और पुणे होम रूल लीग की बात आए कि कई बार ये पूछे कि एनी बेसेंट ने डाल के यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक की बात हो जाती, तो पुणे होम रूल लीग आंदोलन जो शुरू किया था वो किया था बाल गंगाधर तिलक ने।
ठीक है, आपको नाम नहीं देंगे कि कौन सा होम रूल लीग आंदोलन था, लेकिन ऑप्शन से पता चल जाएगा। अगर एनी बेसेंट होगा तो ऑप्शन में एनी बेसेंट आंसर होगा, बाल गंगाधर तिलक होगा तो बाल गंगाधर तिलक आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये भी पूछ सकते हैं कि पुणे होम रूल लीग किसने शुरू किया या बाल गंगाधर तिलक ने कौन सा लीग शुरू किया था, मद्रास वाला या पुणे वाला। तो इस तरीके से याद रखिए इनको। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, अंडमान और निकोबार किसके द्वारा पृथक हैं? Ten degree channel, eight degree channel, six degree channel या ट्वेल्व डिग्री चैनल। अंडमान और निकोबार किसके द्वारा अलग होते हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अंडमान और निकोबार अलग हैं टेन डिग्री चैनल के द्वारा। एट डिग्री चैनल की अगर बात करें तो इसके द्वारा अलग होते हैं मालदीव और मिनिकॉय, मालदीव और मिनिकॉय। और नाइन डिग्री चैनल आए तो नाइन डिग्री चैनल से अलग होते हैं लक्षद्वीप और मिनिकॉय। ठीक है, Maldives Minicoy eight degree channel, Lakshadweep Minicoy nine degree. Okay, चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हरियाणा के पूर्व में है? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या पंजाब? हरियाणा के पूर्व की साइड, ठीक है, ये हरियाणा है, इसके इस वाली साइड बताना है कौन सा है पूर्व में। तो देखिए हिमाचल प्रदेश तो जो है उत्तर में हो जाएगा, तो ये भी नहीं होगा यहाँ पे। पंजाब जो है ये इस तरफ पश्चिम की साइड होगा, राजस्थान इधर दक्षिण या दक्षिण पश्चिम की साइड है, और बचा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश दिल्ली, ये दोनों है हरियाणा के पूर्व में, तो बी ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध अभिनेत्री जूही चावला हरियाणा के किस जिले से है? पिंजौर, रोहतक, सोनेट या अंबाला? प्रसिद्ध अभिनेत्री जूही चावला बताना है कि ये हरियाणा के किस जिले से रिलेटेड है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये रिलेटेड है अंबाला जिले से। ठीक है, डी ऑप्शन में अंबाला में हुआ था इनका जन्म। नेक्स्ट है, चंडीगढ़ उच्च न्यायालय की इमारत की डिजाइन किसने बनवाई है? एडविन लुटियंस। डिजाइन जो है किसने बनाया है? लॉरी बेकर ने, ली कार्बूजियर ने या कार्न वालिस ने? चंडीगढ़ उच्च न्यायालय की इमारत का डिजाइन तो ये किसने बनाया है? ये बनाया है ली कार्बूजियर ने। बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, डैश में पुरातात्विक खोज दर्शाती है कि हरियाणा मौर्य साम्राज्य का भाग था। सारनाथ में, सिलोन में, शुग में या कुरुक्षेत्र में? हरियाणा मौर्य साम्राज्य का भाग था, ये कौन सी पुरातात्विक खोज दर्शाती है?
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा शुग में पुरातात्विक खोज दर्शाती है कि हरियाणा मौर्य साम्राज्य का भाग था। तो सी ऑप्शन जो यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट देखिए, हरियाणा की विधानसभा संविधान की किस अनुसूची में शामिल विषयों पर कानून पारित करती है? सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ या टेंथ? हरियाणा की विधानसभा संविधान की किस अनुसूची में शामिल विषयों पर कानून पारित करती है? सेवंथ अनुसूची में जो शामिल है विषय उन पर कानून पारित करती है विधानसभा। ठीक है, नेक्स्ट है, एशियन खेल 2018 पुरस्कार के लिए किसे सर्वाधिक मूल्यवान खिलाड़ी नामित किया गया है? मैरी कॉम, बजरंग पुनिया, रिकोको इकी या पीवी संधू? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? रिकोको इकी को, बी ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रवाद के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सही चुने। इससे समेकन या एकीकरण की प्रक्रिया द्वारा नए राज्य बनाए जा सकते हैं। इससे एकात्मकता या संघवाद बहुत से नए राज्यों में टूट सकता है। दोनों सत्य हैं या कोई नहीं। राष्ट्रवाद के बारे में बताना है जो सही कथन है। क्या हो जाएगा सही आंसर? दोनों क्या हैं? सत्य हैं, सही हैं। ठीक है, सी ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट देखिए, निर्माणाधीन मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन परियोजना का विलयन किसके द्वारा किया जा रहा है? जर्मनी द्वारा, दक्षिण द्वारा, जापान या France? Mumbai Ahmedabad bullet train परियोजना का विलयन किसके द्वारा किया गया है? जापान के द्वारा। सी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, हरियाणा की स्थापना डैश की संसदीय समिति की संस्तुति पर की गई थी। सरदार हुकुम सिंह की, तारा सिंह की, छोटू राम की या चौधरी देवीलाल की? हरियाणा की स्थापना बतानी है किस समिति की उस पर की गई थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? हरियाणा की स्थापना सरदार हुकुम सिंह की संसदीय समिति की संस्तुति पर हुई थी। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इल्बर्ट बिल विवाद के साथ कौन सा वायसराय जुड़ा था? Lord Curzon, Lord Ripon, Lord Lytton या लॉर्ड मेयो? इल्बर्ट बिल विवाद के साथ बताना है कि कौन सा वायसराय जुड़ा था।
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? इल्बर्ट बिल विवाद के साथ जुड़ा था लॉर्ड रिपन। बी ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट देखिए, सुल्तानपुर पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? गुरुग्राम में, सुल्तानपुर में, सोनीपत में या अंबाला में? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुल्तानपुर पक्षी विहार है गुरुग्राम में। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, हर्षवर्धन राजा द्वारा शासित थानेसर के आसपास थी। कुरुक्षेत्र, अंबाला, भिवानी या पंचकुला? थानेसर बताना है कि किसके आसपास था। तो राइट आंसर हो जाएगा कुरुक्षेत्र, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट है, हरियाणा भारत में सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है। सिक्सटीन्थ, सेवनटीन्थ, फिफ्टींथ या फोर्टीन्थ? किस उस पर है भारत की सर जनसंख्या की अगर बात करें तो? राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा भारत में सेवनटीन्थ सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है, सत्तरवें नंबर पर है, ठीक है। ग्यारहवीं राज्य विधानसभा चुनाव किसके दौरान हुए थे? 2013, 2014, 15 या 16? राज्य विधानसभा चुनाव बतानी है, ग्यारहवीं हुए थे और ये कब हुए थे, किस ईयर में? तो राइट आंसर हो जाएगा 2014 के दौरान हुए थे, बी ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए, 1930 तक कांग्रेस ने हिंदुस्तानी को राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार कर लिया था। हिंदुस्तानी किसका मिश्रण है? संस्कृति और हिंदी का, संस्कृत और उर्दू का, संस्कृत हिंदी और उर्दू या हिंदी और उर्दू का? हिंदुस्तानी क्या हो जाएगा राइट आंसर? हिंदुस्तानी जो है ये हिंदी और उर्दू का मिश्रण है, बी ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस पर्वतीय श्रेणी पर डोडा बेटा चोटी स्थित है? नीलगिरी की पहाड़ियों पर, कार्डामम पहाड़ियां, अन्नामलाई पहाड़ियां या नल्लामल पहाड़ियां? डोडा बेटा बतानी है कि ये किस पर्वतीय श्रेणी पर स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा डोडा बेटा जो है ये स्थित है नीलगिरी की पहाड़ियों पर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, हरियाणा राज्य की सीमा कितने राज्यों में लगती है? पांच, छह, चार या तीन? सिर्फ राज्य बताने हैं कितने राज्यों से लगती है।
तो राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा राज्य की सीमा पांच राज्यों से लगती है। कौन कौन से? हिमाचल से लगती है, उत्तराखंड, इसके अलावा पंजाब से भी लगती है, यूपी हो गया और राजस्थान। इन पांच राज्यों को जो है हरियाणा राज्य की सीमा टच करती है। केंद्र शासित में दिल्ली से लगती है और उधर चंडीगढ़ से लगती है, ठीक है, पंचकुला जिसे टच करते हैं। ओके, तो पांच राज्य जो है सही हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, बू अली शाह कलंदर एक थे, संत सूफी थे, राजा थे, योद्धा थे या सिपाही थे? बू अली शाह कलंदर, क्या हो जाएगा सही आंसर? बू अली शाह कलंदर एक सूफी संत थे या संत सूफी थे। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, बाघ और फुलकारी का संयोजन क्या कहलाता है? टोपी कहलाता है, फाग कहलाता है, लूर कहलाता है या चोप कहलाता है? बाघ और फुलकारी का संयोजन, तो क्या हो जाएगा सही आंसर? बाघ और फुलकारी का संयोजन कहलाता है चोप। डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नीचे दिए गए तीन विकल्पों से भिन्न शब्द ज्ञात करना है। रामायण, पंचतंत्र, महाभारत या उपनिषद। इनमें सबसे अलग कौन सा हो जाएगा? तो देखिए भिन्न जो इसमें अलग होगा वो होगा पंचतंत्र, ठीक है, बी ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट है, बाइक पर थिएटर योजना किसके द्वारा शुरू की गई थी? सत्यजीत रे, श्याम बेनेगल, मनीष जोशी बिस्मिल या करण प्रसाद। थिएटर योजना बा, बाइक पर ये किसके द्वारा शुरू की गई? राइट आंसर हो जाएगा बाइक पर थिएटर योजना शुरू की गई थी मनीष जोशी बिस्मिल के द्वारा। सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, यमुना नदी हरियाणा में किस वन के पास से प्रवेश करती है? कलेसर, बंदीपुर, गिर या सतपुड़ा? तो राइट आंसर क्या होगा? यमुना नदी हरियाणा में कलेसर वन जो है उसके पास से प्रवेश करती है। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ की संवेदनशीलता कम है? चांदी की, कॉन्स्टेंटन की, मैग्नीज की या कांच की? संवेदनशीलता कम जो है वो कौन सा है?
क्या हो जाएगा सही आंसर? चांदी की। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट देखिए, ओके, काल क्रमानुसार निम्नलिखित को व्यवस्थित करना है। अगस्त प्रस्ताव, पूना समझौता या तृतीय गोलमेज सम्मेलन। इनमें जो सबसे पहले हुआ था वो बताइए कि कौन सा हुआ था सबसे पहले, कौन सा बाद में और कौन सा लास्ट में। क्या हो गए सही सीक्वेंस? 1 2 3, 3 2 1, 2 3 1 या 1 3 2। अगस्त प्रस्ताव की अगर हम बात करें तो ये हुआ था 8 अगस्त 1940 को वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। ठीक है, पूना समझौता हुआ था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में 24 सितंबर 1932 में। ठीक है, तृतीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था 17 नवंबर 1932 को। तो पूना समझौता सबसे पहले हुआ, फिर गोलमेज सम्मेलन और फिर अगस्त प्रस्ताव। तो सीक्वेंस बनेगी 2 3 1, तो सी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, आज का हरियाणा ब्रिटिश शासन के नियंत्रण में वर्ष डैश को आया, 1803 को, 1777 को, 1600 को या 1781 को। हरियाणा ब्रिटिश शासन के नियंत्रण में किस वर्ष आया था? तो ये आया था 1803 को। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से उच्च अभिक्रियाशील धातु है सीसा, लोहा, तांबा या जस्ता। इनमें से उच्च अभिक्रियाशील धातु बतानी है कौन सी है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जस्ता। डी ऑप्शन जो है सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, खाने के संबंध में हरियाणा क्या कहलाता है? गुलाबों की भूमि, मुस्कानों की भूमि, कांटों की भूमि या रोटी की भूमि। खाने के संबंध में हरियाणा क्या कहलाता है? रोटी की भूमि कहलाता है। डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा हरियाणा का सबसे छोटा जिला है? हिसार, फरीदाबाद, सोनीपत या भिवानी। सबसे छोटा जिला बताना इनमें से कौन सा है। सबसे छोटा जिला है फरीदाबाद, और फरीदाबाद से भी छोटा, मतलब फरीदाबाद के बाद जो दूसरे नंबर पर छोटा है वो है पंचकुला। ठीक है, ऑप्शन में फरीदाबाद ना हो पंचकुला हो तो पंचकुला सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, भाषा और संस्कृति के अनुसार राज्यों के पुनर्गठन हेतु भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में एक आयोग गठित किया गया था, जिस किसकी अध्यक्षता में जो है गठित किया गया था? सैयद फजल अली की अध्यक्षता में, महात्मा गांधी की, जवाहरलाल नेहरू की या सुभाष चंद्र बोस की।
किसकी अध्यक्षता में जो है राज्यों के पुनर्गठन हेतु एक आयोग बनाया गया था और ये कौन था इसका अध्यक्ष? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सैयद फजल अली की अध्यक्षता में गठित किया गया था। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट देखिए, राजनीतिक दलों में राजनीति के अपराधीकरण पर एक बहस के मध्य में अनैतिक राजनीतिक कार्य रोकने के एक आरंभिक उपाय के रूप में प्रतिकृतव्य च्युति कानून किसके माध्यम से लाया गया? नब्बे संविधान संशोधन द्वारा, इक्यानवे संविधान संशोधन द्वारा, इक्यावनवा संविधान संशोधन या बावनवा संविधान संशोधन के माध्यम से लाया गया। राजनीतिक दलों में जो है अनैतिक और राजनैतिक कार्य रोकने के लिए किस माध्यम से जो है ये कानून लाया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा बावनवा संविधान संशोधन द्वारा। डी ऑप्शन जो है इसमें सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन ने गांधी को एक सच्चा नेता बनाया? खेड़ा सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन, रोलट सत्याग्रह या इनमें से कोई नहीं? क्या हो जाएगा सही आंसर? गांधी को एक सच्चा नेता बनाया रोलट सत्याग्रह ने। सी ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट है, जगत जमा ईश जगदीश कौन सी संधि है? गुण संधि, वृद्धि संधि, विसर्ग संधि या व्यंजन संधि? जगत जमा ईश, तो कौन सी संधि हो जाएगी इसमें? विसर्ग वो सॉरी व्यंजन संधि हो जाएगी। डी ऑप्शन। जब भी किसी लास्ट अक्षर के नीचे आपको ये इस तरीके से हलंत मिलता है वहां पे कौन सी संधि होगी? व्यंजन संधि। विसर्ग मिलते हैं तो विसर्ग संधि, ये इन दोनों की पहचान है। ठीक है, गुण संधि और वृद्धि संधि फिर आपको अलग से पता चल जाएंगे। जब दोनों के पीछे अगर ना तो हलंत होगा ना ही विसर्ग होंगे तो वहां पे स्वर संधि होगी और कोई ना कोई उसका टाइप होगा वहां पे। ठीक है, तो जगदीश में कौन सी संधि है? व्यंजन संधि है। निम्नलिखित में से आंख का पर्यायवाची शब्द नहीं है बताना है। नेत्र, नयन, अक्षी या मीन। कौन सा आंख का पर्यायवाची शब्द नहीं है? नेत्र भी होता है, नयन भी होता है, ठीक है, और अक्षी भी होता है। जो नहीं होता वो है मीन। आंख का पर्यायवाची मीन नहीं होता है। ठीक है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। आगे है गंगा में स्नान, गंगा स्नान, यह कौन सा समान आ, समास है? बहुव्रीहि, द्वंद्व, तत्पुरुष या अव्ययीभाव। गंगा में स्नान, क्या हो जाएगा? तत्पुरुष हो जाएगा, अधिकरण तत्पुरुष। में पर आता है ना उसमें, अधिकरण में पर संबंध का के की, तो ये अधिकरण तत्पुरुष हो जाएगा। बी ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट, आयु शब्द के साथ कौन सा उपसर्ग सही लगता है? परायु, उपायु, चिरायु या सुआयु? कौन सा उपसर्ग लगेगा यहाँ पे? कौन सा सही वर्ड बन रहा है उपसर्ग लगने के बाद? क्या हो जाएगा? चिरायु जो है सही होगा, बी ऑप्शन जो है सही होगा। ठीक है, ओके। नेक्स्ट देखिए, पगड़ी उछालना मुहावरे का अर्थ क्या है? बेइज्जत करना, आश्चर्य प्रकट करना, भयभीत होना या स्वयं अपना नुकसान करना। पगड़ी उछालना क्या हो जाएगा? पगड़ी उछालना मुहावरे का अर्थ बेइज्जती करना। फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे सही होगा, ए ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए, किसी वस्तु की दूसरी वस्तु से तुलना की जाती है और दोनों में समानता पाई जाती है तो वहां कौन सा अलंकार होता है? श्लेष, छेकानुप्रास, वक्रोक्ति या उपमा। तुलना की जाती है एक दूसरे से, तो पढ़ चुके हैं हम अलंकार में कि कंपेयर किसमें किया जाता है, तुलना किसमें की जाती है? तुलना की जाती है उपमा अलंकार में, तो डी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, बहु शब्द का बहुवचन रूप बताना है, बहुए, बहुए, बहुआ या बहुए। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सी ऑप्शन, बहुए जो है सही होगा इसमें, सी वाला। ठीक है, नेक्स्ट है, हरि ग्रंथ पढ़ेगा, इस वाक्य को कर्मवाच्य में लिखिए। ठीक है, क्या पढ़ेगा? हरि ग्रंथ पढ़ेगा, इस वाक्य को कर्मवाच्य में लिखना है। हरि से ग्रंथ पढ़ा जाएगा, हरि ने ग्रंथ पढ़ा, हरि से ग्रंथ पढ़ा गया या हरि से ग्रंथ पढ़ी जाएगी। कर्मवाच्य लिखना है इसका कि इसका कर्मवाच्य क्या लिखा जाएगा। तो क्या हो जाएगा? हरि से ग्रंथ पढ़ा जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से सही वर्तनी का चयन कीजिए कि कौन सा सही लिखा है। प्रतिक्रिया बताना है कि किस तरीके से लिखा जाएगा। प्रति भी सबको पता है छोटी ई आती है और क्रिया में भी छोटी ई आती है। ठीक है, तो इनमें बड़ी लगाई हुई है प्रति में, इसमें छोटी है प्रति में लेकिन क्रिया में बड़ी लगा दी, तो ये भी गलत है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, प्रतिक्रिया इस तरीके से लिखा जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्साह किस रस का स्थायी भाव है? करुण रस का, श्रृंगार रस का, शांत रस का या वीर रस का? उत्साह रस पढ़ चुके हैं हम, कर चुके हैं, जिसने नहीं देखा है देखिए, यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। और सिंपल आपको स्थायी भाव याद रखना है उसका, ठीक है। कभी कभी होता है कि वो आपको लाइंस वगैरह दे देती है, अदरवाइज सिर्फ आपको अगर स्थायी भाव भी पता है, आ, मतलब उस तरीके का एक क्वेश्चन जो है पूछा जाता है, ठीक है। तो देखिए करुण रस का स्थायी भाव की अगर बात करें तो करुण रस का स्थायी भाव हमने पहले भी पढ़ा है, शोक होता है, पहले वाले मॉक टेस्ट में पढ़ा था, शोक होता है, ठीक है। शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? शांत रस का स्थायी भाव होता है शम। श्रृंगार रस का होता है रति और वीर रस का होता है उत्साह या साहस, ठीक है। वीर रस कब होता है? जब युद्ध जैसी कोई स्थिति होती है तो वहां पर वीर रस होता है, उत्साह या साहस की जहाँ पे जरूरत होती है, ठीक है। तो वीर रस यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट देखिए, अदब शब्द के साथ कौन सा उपसर्ग सही लगता है? नी अदब, कु अदब, बे अदब या ए अदब? कौन सा उपसर्ग यहाँ पे सही लगेगा? तो क्या हो जाएगा सही? बेअदब हो जाएगा, बी ऑप्शन जो है सही होगा। आगे देखिए, सही वर्तनी, सही वर्तनी का चयन करना है। कृत्रिम कैसे लिखा जाएगा, कौन सा सही हो जाएगा इसमें से? तो इनमें सही होगा कृत्रिम फर्स्ट वाला, इस तरीके से कृत्रिम लिखते हैं, क्री और त्रिम, ठीक है। तो फर्स्ट जो है सही होगा। नेक्स्ट है, गाय का पर्यायवाची शब्द जो नहीं है, अंबु, गो, कपिला या धीनु, इनमें से गाय का पर्यायवाची शब्द नहीं है जो, वो बताना है। राइट आंसर हो जाएगा जो गाय का पर्यायवाची शब्द नहीं है वो है अंबु। गो, कपिला और धीनु ये गाय को कहा जाता है, अंबु नहीं कहा जाता, तो फर्स्ट जो है सही होगा। नेक्स्ट में देखिए थोड़ी सी गड़बड़ है, ठीक है। श्लेष जहाँ एक से अधिक अक्षर की दो बार आवृत्ति होती है, आई थिंक कुछ इस तरीके से था, ठीक है। तो वहाँ पे यमक होता है जहाँ पे एक अक्षर की आवृत्ति दो बार होती है, और जहाँ पे एक वर्ड के साथ दो अर्थ चिपके होते हैं वहां श्लेष अलंकार होता है। तो इस क्वेश्चन में थोड़ी मिस्टेक है, इसको रहने दीजिए। नेक्स्ट देखिए, श्रृंगार रस का स्थायी भाव कौन सा है? रति, हास, क्रोध या भय। श्रृंगार रस का अभी पढ़ा हमने, क्या होता है श्रृंगार रस का स्थायी भाव? श्रृंगार रस का स्थायी भाव होता है रति, हास्य का हास होता है, क्रोध का रौद्र होता है, ठीक है। भय में आई थिंक भयानक रस, ओके, नेक्स्ट है प्रति जमा उपकार, प्रत्युपकार कौन सी संधि है? वृद्धि, गुण, यण या दीर्घ संधि। तो लिख लीजिए इनके लास्ट में जो वर्ड आए हैं, तो इसमें देखिए छोटी ई आया है, सॉरी छोटी ई, और उस तरफ आया है उ, तो इसमें कौन सी संधि बनेगी? दीर्घ होती है, सेम साउंड कट हो गया, ठीक है। यण संधि इसमें बनेगी नहीं क्योंकि यण संधि, सॉरी नहीं, वृद्धि तो बनेगी नहीं क्योंकि वृद्धि में जाती है दो मात्राएं, तो वृद्धि भी कट हो गया। बची है गुण और यण। गुण में होता है ए और आ के सामने कुछ आता है, तो यहाँ पे तो ऑलरेडी ई है तो गुण भी नहीं होगी, बची यण, तो ये यण संधि हो जाएगी। जब ई उ बड़ी ई बड़ा उ और री के सामने कोई भी अन्य स्वर आए वहां पे यण, तो यण संधि जो है सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट is, okay sorry दोबारा से हो गया ये। गाय नहीं चलती, यह वाक्य भाववाच्य में क्या होगा? गाय से चला नहीं जाता, गाय से चली नहीं जाती, गाय से चली गई या गाय से चला नहीं गया। गाय नहीं चलती, भाववाच्य बताना इसका, तो क्या हो जाएगा? गाय से चला नहीं जाता, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, घन जैसा श्याम घन श्याम, यह कौन सा समास है? अव्ययी भाव, तत्पुरुष, द्वंद्व या द्विगु। घन जैसा श्याम, तो देखिए द्वंद्व द्विगु तो है ही नहीं, अव्ययी भाव भी नहीं होगा, जैसा भी जो है ये तत्पुरुष में ही यूज किया जाता है, ठीक है, तो ये हो जाएगा तत्पुरुष समास, घन जैसा श्याम। आगे है साधु शब्द का बहुवचन रूप लिखिए। साधुएं, साधु, साधुओं या साधुइयां। साधु का बहुवचन रूप क्या हो जाएगा? तो देखिए साधु का जो बहुवचन रूप रहेगा वो साधु ही रहेगा, तो सी ऑप्शन जो है इसमें सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट है जमीन पर पैर न पड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? अधिक घमंड करना, अस्वस्थ हो जाना, लापता होना या मौज उड़ाना। जमीन पर पैर न पड़ना, जमीन पर पैर न पड़ना मुहावरे का अर्थ होता है अधिक घमंड करना। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। आगे देखिए नेक्स्ट जो है वो है इंग्लिश के question. It is Mohan dash got a prize, who, whom, which या दैट, क्या आएगा इसमें? जो इंपॉर्टेंट रूल होते हैं सिर्फ उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस लिए हैं मैंने इसमें, तो बताइए कौन सा सही होगा। It is Mohan dash got a prize, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे सही answer, it is Mohan that got a prize, that आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, क्यों आ जाएगा दैट? क्योंकि जब भी सब्जेक्ट से पहले या, अ, नाउन कह लीजिए, ठीक है, नाउन से पहले जो है इट इज आ जाएगा, वहां पर दैट का यूज होगा, हु नहीं आएगा यहाँ पे। ओके, तो यह हो जाएगा it is Mohan that got a prize. ठीक है, आगे देखिए, Rohit as well as Mohan dash going to Shimla, am is are या were. Rohit as well as Mohan dash going to Shimla, कौन सा सही हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे क्या आ जाएगा, Rohit as well as Mohan is going to Shimla जो है सही हो जाएगा, इज वाला जो है सही होगा। क्यों आएगा इज यहाँ पे? देखिए, जब भी दो सब्जेक्ट के बीच में कुछ वर्ड्स आ जाए, जैसे रोहित और मोहन, ठीक है, दो सब्जेक्ट कह लीजिए या, अ, नाउन कह लीजिए, जब भी इनके बीच में कोई भी वर्ड आ जाए, एज वेल एज आ जाए, आ, विद आ जाए, अलोंग विद आ जाए, बट आ जाए, लाइक आ जाए, कुछ इस तरीके के जब वर्ड आते हैं दो नाउन्स के बीच में, तो वहां पे हम जो है सब्जेक्ट किसको कंसिडर करेंगे, फर्स्ट वाला जो सब्जेक्ट होगा उसे कंसिडर करेंगे और उसी के अकॉर्डिंग जो है फिर हाँ लगती है हेल्पिंग वर्ब। तो यहाँ पे इज हो जाएगा क्योंकि सिंगुलर में था ये तो इज रहेगा। Rohit as well as Mohan is going to Shimla. Next है neither the boys nor I going to Hansi, am is are या वर। इसमें क्या हो जाएगा, देखिए जब भी नाइदर नोर आए, आइदर और आए, ठीक है, नॉट ओनली बट आल्सो, और एक होता है नन बट, इस तरीके के जब वर्ड्स आते हैं इनके बीच में, नोर और बॉयज के बीच में, तो वहां पे क्या करते हैं, वहां पे हम जो है किसको सब्जेक्ट कंसीडर करेंगे, the boys को करेंगे या आई को सब्जेक्ट कंसीडर करेंगे। तो हम वहां पर दूसरे वाला जो होगा उसे सब्जेक्ट करेंगे, कंसीडर करेंगे, जो दूसरा नाउन होगा उसे सब्जेक्ट मानेंगे। अभी हमने पढ़ा था जब दो नाउन्स के बीच में कुछ इस तरीके से आ जाए तो हम पहले वाले को लेते हैं, लेकिन नाइदर नोर आइदर और ये वाले जब आते हैं तो हम दूसरे वाले के अकॉर्डिंग जो है लगाते हैं। तो यहाँ पे आई के साथ क्या आता है, एम आता है, तो एम हो जाएगा। Neither the boys nor I am going to Hansi हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है स्टोरी या poem published after the death of its writer. One word है, इफिमरल, पोस्टमस, एक्सटेम्पोर या मेडन। कोई स्टोरी या पोएम जो पब्लिश होती है after the death of its writer, जिसने लिखा है उसकी डेथ के बाद कोई चीज होती है तो उसे क्या कहा जाएगा।
क्या हो जाएगा राइट आंसर? उसे कहेंगे पोस्थुमस। बी ऑप्शन जो है सही होगा। नेक्स्ट देखिए, a room leading into a large room और hall, ante room, lounge, lobby या pantry. A room leading into a large room और हॉल, क्या कहेंगे उसे? एंटी रूम। फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, affected by external impression, ingenious, impressionable, credulous या सेंसिटिव। जो एक्सटर्नल इंप्रेशन से अफेक्ट हो, अफेक्टेड बाय एक्सटर्नल इंप्रेशन, क्या कहेंगे उसे? सेंसिटिव कहेंगे। डी ऑप्शन जो है सही होगा। ओके, नेक्स्ट है tag question, my brother helps you daily, don't he, doesn't he, do he या डज ही। क्वेश्चन टैग बहुत इजी है, कर चुके हैं हम और ये पूछे भी गए थे जेई के एग्जाम में, तो जिसने नहीं देखे हैं वो एक बार क्वेश्चन टैग जरूर देखें, बहुत इजी है और एक नंबर जो आपको फ्री का मिल जाएगा। My brother helps you daily, तो देखिए यहाँ पे आई है फर्स्ट फॉर्म, तो फर्स्ट फॉर्म जब आती है तो डू और डज आता है, प्लूरल के साथ डू और सिंगुलर के साथ डज। अब my brother singular है तो डज हो जाएगा, और किसमें पॉजिटिव था सेंटेंस तो नेगेटिव में चेंज हो जाएगा, पॉजिटिव नेगेटिव में चेंज होता है, नेगेटिव सेंटेंस हो तो वो पॉजिटिव में चेंज हो जाता है, और मेल सिंगुलर किसमें चला जाएगा, ही में चेंज हो जाएगा। ठीक है, जो नाउन होगा, नाउन देखिए जैसे, जैसे यहाँ पे मेल सिंगुलर है तो ये ही में चेंज हो जाएगा, तो डजंट ही जो है यहाँ पे सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है वॉइस का, please help me, you were requested to help me, you are being requested to help me, you are requested to help me या you have been requested to help me. Voice से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो वॉइस, टेंस, ये कुछ इंपॉर्टेंट है, वॉइस पढ़ लीजिए, टेंस पढ़ लीजिए, प्रीपोजिशन, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो है जरूर देखने को मिलेंगे। वन वर्ड हो गया, फिगर ऑफ स्पीच भी आ रही है, पार्ट्स ऑफ स्पीच भी पूछी जा रही है, तो इन सभी को कीजिए, और ये सभी जो है हम ऑलरेडी करवा चुके हैं, तो एक बार जो है इंग्लिश की जो है प्लेलिस्ट देखिए, सारी वीडियोस देख लीजिए, उन्हीं में से जो है क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। ओके, देखिए प्लीज हेल्प मी का अगर हम देखें तो क्या बनेगा, यू आर रिक्वेस्टेड लगाते हैं, जहां पर भी प्लीज वगैरह भी ये वर्ड्स आते हैं वहां पर आता है you are requested to help me, वहां पर प्लीज जो है कट हो जाएगा, प्लीज की जगह यू आर रिक्वेस्टेड टू और आगे हेल्प मी हो जाएगा, तो फर्स्ट सी ऑप्शन जो है इसमें सही होगा। नेक्स्ट देखिए आगे रीजनिंग के क्वेश्चन है, रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन ऐड किए हैं, बट ये ऐसे ही हो जाएंगे बिना कॉपी पेन के, बट कल से जो है कॉपी पेन साथ में रखिएगा क्योंकि पूरा मॉक टेस्ट देखेंगे हम 90 मार्क्स का, और आप जो है चेक भी कर पाएंगे कि आप 90 में से कितने सही कर पाते, कितने जो है आप, आ, मार्क्स जो है ले पाते हैं। ओके, तो सभी तरीके के क्वेश्चन करेंगे कल, पूरा मॉक टेस्ट जो जैसा पेपर आता है उसी पर बेस्ड होगा। तो देखिए क्वेश्चन है ये वाला, छः चौंतीस और नौ। यहाँ पे बताना क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, thirty six, forty five, eighty one या सेवेंटी नाइन। देखिए कैसे आया छः से थर्टी फोर, तो वैसे ही नाइन से क्या आएगा यहाँ पे, छः से थर्टी फोर किस तरीके से बन रहा है, जब हम सिक्स का स्क्वायर करते हैं और माइनस टू करते हैं, छः छः छत्तीस माइनस दो क्या बन रहा है, थर्टी फोर बन रहा है। तो इसी तरीके से नाइन को कर सकते हैं, नाइन का square minus two, eighty one minus two कितना हो जाएगा, सेवेंटी नाइन। तो डी ऑप्शन जो है इसमें सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन ये है तीन सौ बावन तीस दो सौ छियानवे एक सौ आठ, तो छह सौ अट्ठाईस क्या हो जाएगा, तीन सौ छह छियानवे तीन सौ चौदह या छत्तीस। करिए सोल्व, बिना, बिना कॉपी और पेन के ही हो जाएगा, सिर्फ देखना आपको कि किस तरीके से थर्टी यहाँ पे आया है। देखिए किस तरीके से आया है। फर्स्ट वाले में देखिए हम कि हमें थर्टी देखना है किस तरीके से बन रहा है, तो इसमें देखिए अगर हम इन्हें ऐड करके देखें तो पहले पाँच दो सात और तीन दस बन रहा है, ठीक है, नहीं वो आ रहा है। अगर हम इन तीनों की मल्टीप्लाई करें, पाँच तीय पंद्रह दूनी तीस, तो आ रहा है ये। नेक्स्ट चेक करते हैं, नौ दूनी अठारह, अट्ठारह छः एक सौ आठ, ये भी बन रहा है, तो मीन्स मल्टीप्लाई वाली ट्रिक लग रही है। तो छः दूनी बारह, बारह अट्ठे छियानवे, तो नाइन्टी सिक्स जो है यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो बी ऑप्शन जो है इसमें सही होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन बताना है जो अन्य तीनों विकल्पों से भिन्न है, O H A, P I B, J Q C, R K D, इनमें से कौन सा तीनों में अलग है वो देखिए, जो इनमें अलग बनेगा वो बताना है। देखिए लास्ट वर्ड चेक कीजिए तीनों का, चारों का, तो क्या आ रहा है, ए आ रहा है, फिर बी आ रहा है, फिर सी आ रहा है, फिर डी आ रहा है, मतलब पूरी सीक्वेंस में जा रही है। फिर हमने नेक्स्ट किया, एच भी आ रहा है, आई भी आ रहा है, जे नहीं आ रहा है और के आ रहा है, मीन्स ये भी सीक्वेंस बन रही थी लेकिन यहाँ पे आके टूट रही है। अगला चेक किया, ओ पी क्यू और आर, तो इसमें तो सही बन रहा है लेकिन इसमें जे क्यू की सी की जगह क्या होना चाहिए था, क्यू जे सी होना चाहिए था, तब ये सही बनता। तो सी ऑप्शन जो यहाँ पे सही हो जाएगा क्योंकि इसको थोड़ा सा अलग कर दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, माता दोस्त बहन भाई, इनमें कौन सा अलग हो जाएगा। माता बहन और भाई ये क्या है, ब्लड रिलेशन है, मतलब खून से संबंधित हो गए, लेकिन दोस्त जो है वो अलग हो गया, तो बी ऑप्शन जो है ये सही होगा। आगे है तैरना, चढ़ना, चढ़ना आएगा यहाँ पे, दौड़ना और सुनना, इनमें से कौन सा अलग है।
तो देखिए तैरना, चढ़ना और दौड़ना ये क्या है, फिजिकल एक्टिविटी हो गई, ठीक है, लेकिन सुनना नहीं है, तो बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, ये सबसे अलग हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में दिए गए क्रम के अनुसार लिखें। इन्वेंट्री, इनवॉलेंट्री, इनविजिबल या इनवेरिएबल या इन्वेस्टिगेट, कौन सा सही हो जाएगा? किस क्रम से लिखेंगे इसमें, चेक कीजिए। सभी में देखिए I N V तो तीनों में आ रहा है, इनफैक्ट नहीं पांचों में आ रहा है I N V. उसके बाद ई आया है, एक जगह आई आया है, एक जगह ए आया है और एक जगह ओ आया है। तो सबसे पहले ए आता है, तो इन I N V के बाद ए सबसे पहले आता है, तो सबसे पहले फोर वाला आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन एक ही है इसमें, लेकिन फिर भी सारे देख लेते हैं। ए वाला हो गया यहाँ पे, ठीक है, फोर आ गया। इसके बाद देखिए हमने एक बार वी के बाद आई आया है और एक बार ई आया है और एक बार ओ आया। तो सबसे पहले कौन सा आता है, ई आता है, तो या तो वन आएगा या तो फाइव आएगा। लेकिन ई के बाद एक बार एस आया है, एक बार एन आया है, तो एस से पहले एन आता है, तो यहाँ पे वन वाला जो है पहले आ जाएगा, तो फोर के बाद वन हो गया, उसके बाद फिफ्थ हो जाएगा। फिर बचे इनविजिबल और इनवॉलेंट्री, ओ से पहले आई आता है तो थर्ड वाला आ जाएगा और लास्ट में हो जाएगा इनवॉलेंट्री, यानी कि ओ वाला, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए। एडीजी, जीजेएम, आगे क्या आएगा, एमओक्यू, एमपीएस, नॉट या डब्ल्यूटीओ, कौन सा सही हो जाएगा? सबसे पहले जो है यहाँ पे एडीजी एडीजी दिया गया है, ए डी और जी, इनमें देखिए कितना वर्ड्स है बीच में, बी ए और डी के, तो बी और सी है, ठीक है। डी और जी के में देखिए डी ई एफ है, यानी कि दो दो वर्ड्स आ रहे हैं। फिर अगला वर्ड जो है वो लास्ट वाला ही ले लिया, तो यहाँ पे जो अगला वर्ड आएगा वो एम आएगा, ठीक है। जी जे में भी देख सकते हैं आप, जी एच आई और फिर जे, फिर के एल को छोड़ दिया और एम ले लिया। इसी तरीके से एम है तो हम दो दो को छोड़ते चलेंगे, एम एन ओ को छोड़ दिया, पी आ गया, क्यू आर को छोड़ दिया, एस आ गया, तो एम पी एस जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, बी ऑप्शन जो है सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, वह आरेख चुनिए जो दिए गए वर्गों के बीच संबंध का सही निरूपण करता है। दालें, अरहर, मूंग दाल, ये वेन जो होते हैं ये इस तरीके के जो क्वेश्चन आते हैं वो जरूर पूछे जाते हैं, तो इनको बताइए किस तरीके का संबंध जो है हम दिखाएंगे। देखिए दालें जो है ये दालें हो गया। अब हमें पता है दाल जो है वो अरहर की भी होती है और मूंग की भी होती है, तो अरहर और मूंग कुछ इस तरीके से दिखाएंगे, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, चार उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति नीचे प्रश्न आकृति में दिए गए टुकड़ों से बनाई जा सकती है? ये प्रश्न आकृति है और ये है, कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा कि कौन सी आकृति इस वाली से बन सकती है? चेक कीजिए कौन सी बनेगी।
सबसे पहले तो आप सर्कल ही चेक कर लीजिए कि सर्कल किसमें, तो देखिए सर्कल ना इसमें आ रहा है, ना इसमें आ रहा है, ना इसमें आ रहा है, सर्कल सिर्फ एक में आ रहा है, तो इसमें है सर्कल। ऊपर से ये जो बना है इस तरीके का, ये रहा ऊपर की साइड, ठीक है, और ये वाली चीज़ ये यहाँ पे है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन से जो है वो बन, मतलब बी ऑप्शन जो है इनसे बन सकता है, ठीक है, तो यहाँ पे बी वाला जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, तो ये था मॉक टेस्ट नंबर 7। तो कल के लिए याद रखिए पूरा 90 मार्क्स का टेस्ट होगा, ठीक है। जो क्वेश्चन, आ, पूछे जा सकते हैं एग्जाम में उस तरीके के क्वेश्चन लेंगे, तो कॉपी पेन साथ लेके, आ, बैठिएगा। मैथ्स के क्वेश्चन जो है आपको खुद सॉल्व करके देखने हैं और आंसर देना है। ओके, वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा। Thank you so much.